गुराफ्टों इस्टूरेंस, दुप्राइके तीन बजे हैं, हमारा जो पिछले वीडियो में हमारा टॉपिक चल्दा था, वो था सर्जरी के आपके फर्स्ट पार्ट का फिफ्टेंग चेप्टर, यानिकी फुद्ध एलेक्रोलाइज, एसेट बेस बैलन्स एंड नुट्र हम दढ़े हैं, ऐसेट फूुट के बारे młodय के वेश्ट ऐसी की हैं, वेवीडियों कि आफनी बॉडिबाद है, ऐसेप्र – दुफHHHH- फ्रूडड फनी फिङार रमतिन 해도, अदे मह्नी था स्वेग, तो गिफोड्रस पार्म में होता है, वेवीडियों तूल्ड form ऊताएं और बाकी का जो एक बच्चा यानि की वन थर्ट पार्ट वो आपके शरी में सॉलिड होता है अचा इस लोड में जो में कंटेंट होता है वो वाटर ही होता है आपको बोड़ी में और अगर हम देखें कि एक फूरी यंग एडल्ट मेल में अगर हम देखें तो लगभग उसके पूरे बॉड़ी वेट का 60% तो उसमें वाटर ही होता है यानि कि अगर एक पूरी एडल्ट मेल का जो वेट है वो 100 लो है तो उसमें 60 क्लो होगा वो वाटर ही होगा थीक है तो यह जो वाटर होता है यह आपकी बादिय में एक बैलर समयाच इदेटशन अगर तर एक दों वाटर की मात्राण जाओगा झाना टूब आपकी सूरी निधर ख़ोंगी पूंत्सन होगगा अपना लेविल है दो आपना अपसनी नुकसनी मेंजाएगॉ दोट आने डायगीर हो गया,डिसब्से नेखा किरते हैं वह अफीनल दोट नुकसनी तैपनी से यहाँ । नेखैं को अफनल हो नंदिटेंग को मताल शंप देखाए। हाव holiday का हमारे शरी में balance में चाहता है जरूरी है कि अगर ये शरी में ज़्यादा हो रहा है तो भी बाहत नुकसान भर अगया है और हमें स्री में कम हो रहा है ऊच्छा हमारा शरी में fitness में कका बना गेता है, इन future or funded jedion आगे, हैți Col मेटाबालिज्म की प्रॉसेज हो रही है तो उससे भी क्या है कुछ मातर ना आपको वाटर मिलता है एक तो यह हो गया और दूसर तो जो मिन आपका सोर्स है आप कि पी ते एहा पानी तो उसी से चुपानी पी पीनी पया हो इसने आप पलाए हो तो वह रहे हो लह फिंता है जिने के तो ऐसे आपका जो है डेली लॉस ही होता है तो इसी इंपूट और आउपुट से ही आप दिश्वी में वाटर जो है बेलंस में बना रहता है और जिससे कोई भी कॉम्टिकेश्न डवल नहीं होता है जब ये बेंस बिड़ता है तो कॉंप्रिकेशन डबलप हो जाएंगी ठीक है अच्छा ये जो फ्रूट होता है आपको कितना चाहिए डेली तो उसके मैंने बताया था कि एक जो हमारे एक का पर सकंशखे हों कि ईतना रा करें अब ये लौस कर करें घा ढगरा कर बहुद उसके लिए इसे आप नशना सप्रूट का आप wł conta है चाहिए in आपम कि यूटन आप में एक रवारी मने लॉस का लॉस कि कि आप कॉम कमने हैं 2 उसे करने हाoure लूस कि लॉक्त हैं जो कि मिले में हो इस लॉस्वी बांट लॉस लॉघ है दो पता है उतना वहां जुदी यूदिork बीधिर विखिए लेकिन उसे आप काउंटिं कर सकते हैं कि उसे इंसेंसरे फ्रोड बोलेंगे और वो लगो एवे बताएगा है कि पूरे दिन में आपको तीम स्राइमल उप्जोर है वो इस मेटावालिम्स की प्रोसेस के पहत में दियाता है और वहीं जो आप पी रहे हो वो उसे आपकाउं करी सकते हो जो आप पी रहे हो तो हमने लॉस कितना किया यानि कि जो एक हैर एमेल जो हमने इसकिन कित्रों लॉस कित्रों लॉस किया वो था कितना एक हैर एमेल उसमें प्लस कर दो जो आपने यूरीन से लॉस किया है अब मिला कितना एक तो 300 ml मिल गया आपको यह जो मेटा वालिंज की प्रोसेस्टरे मिल गया अब उसे इसके एक हयाब में से मैनस कर दो यानि की 700 ml तो अब यह लगा आपका 700 ml और प्लस आपका जो इनुन से आपने लॉस्टरे मिल गया तो यह तो इतना निकल कियाएगा इतना अफ्लोड आपको डिलीच चाहिए आपको रिक्राइमेंट होती है कि इतना अफ्लोड आपको डिलीच चाहिए उस तो वाटर को बैलेंस करने के अब यह जाहिए बात है कि जब आपके शरी से वाटर निकल जाएगा तो आपको जिवीजरुवत पड़ती है अब आप में देखा कि कई बार आप जो है बहुत जड़ा रहा है और गर्मी में वह एतना बहुत जड़ा गर्मी है तो उसके वैसे क्या होगा कि आपके शरी से में जड़ा पसीना आएगा दूसरा आपके लंग्स तरूपी सांस के तो दूपी कापी जब है जो वाटर है उस का लॉस होगा तो जब आप गर पर आते हो तो आप तुरंट से आप पानी क्यों पीते हो क्या जैसी वाटर की कमी हो आपको परेशानी दिकत में जाती है उसक नाम दो के लिए लोग हूं दो यह को भी महसूं ते जाता है। तो आपने क्या किया है जब आपने ग्लुकोस या फिर नमक वगरा मिला तो उससे उनकी कमी भी दूर होती है और तब उसको देने पर आपको एक एनलजी सी महसूस होती है तो जब आपके शरी में वाटर का लॉस होता है तो दो तरीके हैं कि आप उस फ्रूट को दूरी जाए जाए एक तो यह है कि आपको ओरली ही पीने को दे लिया जाए और दूसरा यह है कि अगर आप ओरली देने में सक्षम नहीं है तो इंट्राविनसली आपको फ्रूट दे अनकि इंट्राविनसली देखो पहले क्या है इतना जरूरी हो जाता है वाटर के पहले एक समय यह था कि काफी साल पहले जब कि इंट्राविनस फ्रूट देने की सुधा डेवलप नहीं होती तो उस समय क्या होता था कि आप सिफ जो जो लॉस हुआ है उसको ओर ले ही लेके आप उस फ्रूट के लॉस को पूर्ति का सकते हैं यह तो उस समय प्रूट ले नी सकता पेशन इतना ज्यादा उसे वॉमेटिंग हो रही है तो इतना फ्रूट लेनी सकता है पाई एपर क्या होता था पैरे टायम में इससे सिफ है जासे ही काफी मौत नहीं हो जाती है लेकि तो वैसे उसकी पिशेंट की लाइफ को हम सेव कर सकते हैं, ठीक है, यह इन्टरगिनस के फाइले ली है, तो वैसे एक जनरल सिधान्त है, प्रिंसिपल है, वो तो यही है कि अगर आपको मुखसे लेने में समर्थ हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपको severe dehydration नहीं है, तब त तो उस समय आप इंटरगिनस्ली की फुद आपको देना पड़ेगा, इंटरगिनस्ली मैंने बताया इसके कुछ फाइडेगी है, उसमें एक तो बहुत तेजी से आप काफी मात्रा में फूट दे सकते हो, लेकिन वही कुछ नुपसान भी है, एक तो इसमें होश्क्राइज की जरुवत है, दूसरा अगर आपने बल्स फूट दे लिए तो उसे नुकसम हो जाएगा, परचला किसी को डियाविटीज है और आपने ग्लीकोज उसे बहुत जारा मात्रा में दे लिए तो नुकसम हो जाएगा, या तपरचला किसी को जो है, हाइपरटेंशन की काईवा परचला कि आपकी जो फूट है उसकी बहुतल लीकेज है और वो इंफेक्टेड हो गई है और ऐसे ही आपने इंफेक्टेड फूट को लगा दिया तो उसके नुकसम दी है, ठीक है, तो यह हमने आपको बताया कि मैं आपको बताऊंगा क्लासिकिकेशन यानि कि अगर हम दोटली देखें तो हम इनको क्लासिफाइट कर सकते हैं, तो वो हम क्लासिफाइट इनको कैसे करते हैं, इंफेक्टेश को तो वो क्लासिफिकेशन आपको बताऊंगा लेकि उससे परे कुछ टर्म्स जानको आप जब क्लासिफिकेशन आप अच्छी तरीके से समझ अपने लेकिन उसे पहले कुछ तर्म से हैं जिनके मैं आपको क्लियर कागी तो आप पर अच्छा समझ मैं आपको अपने इंटर्म में लेकिन फिद्वी यहां पर दिवारा क्लियर कर देखा हूं लेकिन पर फिलिध के हैं आपको अपने फिल्म से बहुं हना है कि इस आपको इस दरिमूजिध क्या तो यह देकिन की आपिए to sit इसे मान लेते हैं.. तो मैंने एक फ्रूट की ऊपली, किया यूू शीप की ट्यूः ले लगा है अब क्या किया कि यहां लागा, लागाई दिया। लागा जी इदा का फ्रूट इतना है, रिजा का फ्रूट इगर नहीं जा tvरने हिसमे मैं एसरे ड्रोड का लगया ठीया आप झाल भड़ तरह कोई तु इससां साइड कर बहुट पहर तरह टीया ठीया तिया इस कोई चाहर 數िय। एक नाचरिल सी चेज़ शिता कर दीर चला जाएटा। यही होगा।। जहां कि वाल्य। जाहां पे था तो यहां पर छालाय फ्रूइपर फ्रूट का वहां कि खुल και जबादव पर एलए कि जाया है। हमेना की कम था उस साइड चञाए जो इस हम कहते हैं वह wewood diffusion कहते हैं। ठीक है, तो आपको क्लियर होगे क्या है diffusion? अच्छा, इसी दिर के से इसको एक और एग्जांपल से समझ सके हैं कि हमने एक बॉक्स लिया उसमें हमने एक जो है बॉल थी जिसका की टेंपरिचर काफु जादा था यानिकी 40 db Celsius था और वही हमने एक दूसरी बॉल जिसका की टेंपरिचर का 0 db Celsius बहुत कम था उन दौना बॉल को हमने एक बॉल एक साब कर दिया एक घंटे ते छोड़ दिया उसके बाद हम देखेंगे क्या होगा उसके बाद इसखिस ते पvoice जादा गे क्या जायगा तो दौनों का टैंपरिचर लगा बराबर सा पहोजायरा तो यहां पर क्या हुगा की इस इस पार का टैंपरिच्र जा रहा था उस बाल का टैंपरिचर जिसमें बिलु ऋफुभल की तैंपरिचर नहीं था जिसमें तो उसमें यहाथ है वो तेंपरचर चलाजाएगा फिर दौनाओं का लिए तो इकल हो जाएगा यहाथ देखते वा इसी को हम कहते हैं Diffusion क्या हो रहा है कि जहां पर की छ़्यादा है मैंना अब यहां पर क्या होगा, जहां पर की temperature जालाता है, वहां से कहा जलागी है, जिसका की temperature कलता हुशा है, इसी को हम कहते है, diffusion. अब इसमें दूसरा एक term साथ है, osmosis, यह osmosis क्या है, osmosis भी diffusion ही है, लेकिं osmosis में कई बारे हम जो है, confused है, जो कि osmosis में क्या होता है, अच्छा, osmosis को पहले समझने से पहले हम एक चीज़ बहुत समझेंगे, कि यह solution क्या होता है, solvent क्या होता है, और solute क्या होता है, ठीक है जिसमें क्या होता है, solvent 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 क्या होता है तहीं हम solution जाना की solvent जा हो जिसमें की कई चीज गुोरी जाए मेंट लिजा है तो जिसमें की कोई चीज गुहरी जाए उसे कि कैए हम solvent जिस जी चीज को भूर जा रहा है उसे कि एंगे solute और गुहने के बात जो मिक्षान तयार होगी हमेर उसे ऐसे का solution हब अस्मोसिस को समझते हैं अब हमने क्या किया एक अस्मोसिस की जो पिकलिया होती है इसमें हमने यहाँ पर एक Semi-Perm21 । रब्रम होती है जो हमने फूट बढ़ा उसकी to concentration जो थी वो कम थी यानि कि उसमें जो solute थे अच्छा इससे पहले एक concentration वाड को उसमें लिए concentration क्या है अब जो आपको मैंने बताया कि जो आपका solution है यानि की चीनी पानी का जो गोल है अगर मैंने यह है कि जो एक ग्लास पानी में एक चमस चीनी डाली तो यह आपका हो गया यानि क्या solution तियार हो गया अब वही है मैंने एक ग्लास पानी में पांच चमस चीनी डाली तो यह क्या हो गया तो जिसमें मैंने एक चमस चीनी डाली है उससे ज़्यादा इसी को हम बोलेंगे concentration, यानि कि concentration क्या हुआ, यानि कि जव आपकी solute की मातरा बढ़ रही है, किसी याने क्या है, solvent तो आपका उतना ही है, मालो आपने याने क्या है, तीन ग्लास लिये, जिसमें कि solvent याने क्या है, आपका पानी, तीनों पानी बरावर था, एक में डाला आपने एक चमच शुगर, ठीक है, दूसरे में डाला आपने पांच चमच शुगर, तो ये क्या हुआ, जिसमें एक चमच जाला है, उससे ज्यादा कंसंट्रेट हो गया, अब तीसरे में डाला आपने दस चमच शुगर, तो ये पांच चमच वाले से और ज्यादा कंसंट्रेट हो यानि कि concentration के यह है क्या हो रहा है यह जैसे आप solute की मतरा बाते चला जाए रहा है वैसे आप इसको समझते हैं अग यह आप के यह यह आपने दूशेप की एक वो ट्यूब लेली उस्मोसिस को समझते हैं अब यहां पे बीच में ड़ादी Semi Permemporary Amendment कोब समझें सेंपेयबल का होता है एक होती है हमारी इंपर्मेबल मेंडिन क्या होती है जिसमें कि अब यहने क्या ह कोई अगल दला घीक है एक solution हमने यहां बाला डाला कि अब यहां पर हमने इंपर्मेबल मेंबरीन लगाई तो क्या होगा कि यहां से ना तो सॉल्वेंट और ना ही सॉल्वेंट इसमें से होंका इधर को जापना है यहां कि ना तो इधर का मिर सॉल्वेशन इधर आपा रहा है ना कि इधर का सॉल्वेशन इधर इधर आपा रहा पानी दोनों इदर से इदर को जा रहे हैं यह वही गूँ धर से इदर को जातने हैं ठीक तो यह होग फ्री दापर गिया करती है सब्सख बस्री कलिए उस्य इतो में करती है शेध सॉल्योन को अइसा बस जड़े जाने के लिए क्वाञ सब्सक्रादी लुक्रादी onseny permeaable membrane क्이션िति ने रही है कि लेकिन जो आपका सोल्यूर्ट है यानि चीनी है तो यहां पर हम पर आपे हम ऑस्मोसाइस की पिप्रिया में I A85 सर्ने लागी Yoga senhor आपने यहां पर एक साइडे सकते के आपने यहां तक आपने यहां तक आपने यहां टेती, आपने शॉलुशन तर्यार किया थि civil कली ति अभू एक अधेक पानी में थे दिया जोने आपे ये एक ग्लास पाणै पी और यृटी वे आपेCrम यहां पर दाल दिया तो किया होगा? क्या होगा कि जहां जो एक चंब चेनी है इसमें का कंसंट्रिशन पाण हम प्रफ क्या यहां है एक हष्यूस को है भागा दसmy चमजिन नहीदा है तो से जल में है तो इसे साहदे एक केरा बहुत और फिरते पार में होब टिंदेख जा है group on कि पानी सब्सक्राणी कि क्रूंची है तो लोग से तररफ चला जाए पार में आपक। तो आपने देखा जाया तो इसमें पानी की मातला कहां पर यहां पर जो है मैं बताया कि यहां पर एक ग्लास पानी है और उसमें एक चमच चीनी है यहां पे एक घ्रास पानी में दस івगलाँ finns तो यहां पर रहे हैं समय भी तो यहां पड़ियों करता है तो इसने पर होगा, पानी नरुन हारा है शेक THIS बात हम करते हैं सिर्फान की हानकी का रहा है यही बबचाते है और यहां पे यहां sp conscious background पानि क्या हो रहा है? solvend कम से ज्यादा की तरफ जा रहा है तो जो कि इना कि मैंने defusion में बताया कि क्या और Thrones ठीक सा स्वारण का मैंने बताया था योया जब ज्यादा है लेकिन जब बात koncentration की करो रहिए तो यहां प्यो較 scientific करो फिर भात यहां पर यहां पर कंसेंटरेशन कम और यहां यहां पर कya 10 चमस चीनी है और यहां जादा होगोования, फग 것으로 गारिटार यह 10 चंप्यारS diaphragm जादा है, यहां पर 10 क काफी चैन्सेंटररशन जीए याहता गारा हुग गार साइफ को गार गारा का इसी चैन्सेंटररणा से जादा हि चीक है ? इसे समझना अच्छी चरूप्से से था है, इसे समझदना अच्छा टारिफ से थे समझ चाहिए पुरिया को कि ऑस्मसिस में क्या हो रहे है ? जहां पर की लो खसा है ? वहाँ से था हुदर है हाई Concentration की तरफ proven她 हो गार है ठीक है, उपर से हरका सबसे कट कर दिया, आप उसे बीच में से खोगला कर दो आ दो, ठीक है, तो यह आपको इस तरीके कातिया हो गया है, आपने क्या किया नीचे से कट कर दिया, उपर से कट कर दिया ऐसे और बीच में से यह खोगला कर दिया, यह खोगला कर दिया, ठीक है, तो आप क्या करों? यह हम मिशने क्हारी का लिए हमने पॉल सरते रिया और इसमें वाटर प्लें लॉटर इसमें मिक्स कर दिया अब हमने क्या किया इसमें यह जो आलू है इस आलू के इसमें तपतिया एक है टो हमें इसमें रख दालता हमने एसमें दालता है आप इस आ Department अहिए घंद तो यह जो अन्धर एक उस में जो है कि लाश में पानी में और उस पानी में जो है शुगर डाल के चीन खुवच्छी लिए से मिक्स करके इस अलू के बीच में डाल गो जब वह भी नहीं हो तो खाली नमक हो नमकी इसमें डाल गो एक नमक को इसमें डाल गो इस अलू के अंदर तो आप और इसे रभब एक दो घंटे के लिए छोड़ एक दो घंटे बार आप क्या देखा होगे कि जो पानी आपने भार डाला था अलू के अंदर बह जायागा अलू के अंदर ठीक है इस खोकले पार्ट में यहां पर खटा हो जागा यानि कि यहां पर काफी चड़ जाएगा उपर को पन जाएगा तो यह क्या हुगा आप अलू के अलू के भार हमने खाता है आप हम इसमें कि पढ़ावा दो तो पानी को डाली जमक की बाह्टा आएव जिसमां कि कुछ पढ़ा उब ह抖unnitel न कम फिसमें प्र खwn वो moss prototype, tiyorum, जैनों है वो semi permeable membrane का मेम कर रहा है तो आलो के अंधर क्या है? high concentration, आलो के बाहर क्या है? low concentration, तो फानी काहा से जाएगा? low concentration से high concentration के बातो है है यानि कि पानी को बाहर है बाहर से आलो के अंदर जा गड़ा यानि कि अन्दर के तरह यही पिक्रिया है, इसी जोने थ्योरी से ही क्या होता है, जो आप प्लांस लेते हो, तो प्लांस में आप कैसे पानी उपर चड़ जाता है, वो इसी पिक्रिया के तहत ही चड़ता है, ठीक है, तो असमों से समझ में आया है, अच्छा, दूसरी चीज आप इसमें कर सकते हो, कि पानी लेना और अलू के अंडर डालना पानी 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 जयाने ठीक को जादा थी नहीं पर फिल्लम ही को बताया था कि गोटा yaATION वह लो कंसंट्रेशन ahi कंसंट्रेसिन losa नहीं की आलू के अंदर पानी उन्ट हुए ऑँ करएगा है ठीक है पानी को पानी को पानी रखा और बहार चीनी का गोल लखा तो पानी क्या हो रहा है कि अंदर से बहार की तरफ जा रहा है तो इसे हम क्या कहिए एक्स ऑसमोसिस जब आपने पानी को बहार की तरफ पानी जा रहा है तो पानी जब अंदर जा रहा है तो उसे एंड ऑस्मोसिस और जब आपने जो है इसके बाद हम आते हैं अपने प्लासित के क्लासिफिकेशन पर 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 क् जिएस में small molecules होते हैं जिनका की molecular weight ली जो है काफी कम होता है तो इस तरह के molecules जो है इस membrane से easily क्या होते हैं कि pass हो जाते हैं जो मैंने आपको बताया कि यह नि क्या है आपकी membrane है तो membrane से क्या होगा कि आपके जैसे blood vessels है तो उसमें आपने क्या की प्लड वैसल्स हैं रिक से आयब हो gaya, हिटे रिंदरह्स लेक्टेड, वही कुछ सॉलूइशन है क्या मता आहा है कि कोलाइट्स, कोलाइट्स में क्या है高ई वो फ्लो लाए जाते हैं जिसमें की जारग मॉलिकुलर्य मॉलिक्लियर वेक काफी ज्यादा होता है, ठीक है तो इसमें जारग जिसमें कि जो molecules थे वो small थे, इनका molecular weight कम था, और दूसरे है colloids, जिसमें कि जो molecules है वो बड़े हैं, इनका molecular weight ज्यादा है, और तीस दर जो हमने इसमें classification किया है, कुछ special fruits होते हैं, जैसे कि D25 है, कुछ special fruits में आते हैं, जब कि सिरी को hypoglycemia हो जाए, glycemia यानि कि आपका खून है, उसमें glucose की मात्रा और हाइपो मिल्स कम होना, तो जब खून में आपनी glucose की मात्रा कम हो जाएगी, तो इसे हाइपो glycemia बोलेनी, और इस condition में आपको तुरंधी या उसको glucose देने की जगवर पढ़ती है, तो इसी के लिए D25 आती है, जिसे आप कुछ पढ़निक हैं हाइपोटीर्टॉनिक, कुछ हैपतॉनिक और कुछ होते हैं हैं है, तो है आएसो टॉनिक बार होते हैं, जिसका की जो discret depression जो होता है, जिसका की जुर्फ्रेश्यलिदर होता है। जि मैंने बताया है। आपको मालबो एक तर रफ कंसंट्रिशन का fruit है, तो बीच में semi permeable membrane उस पर एक pressure develop होता है उस फी pressure को हम क्या कहते हैं आस्मोक प्रेशर तो इसको नापने के लिए यह यह वर्ड यूज होता है कि किसमें कितना आस्मोक प्रेशर है इसके लिए इसके लिए क्या कहते है ऑस्मोलाइलिटी ठीक है तो यह आपका जो है इसको तीन बेट किया गया हैं हाइपोटनिक, हाइपोटनिक और आइसोटनुक जस में कि आप जो फ्रुट दे रहे हो उसमें जिसमें अब ब्हुत करना झाँ पर है जो मिसां अटो आप के फूर्ट वहा फुले और आपका बन परनिक इस जिए और थी यह था सॉल्वेंट जा जो के कि को चाते हैं ज्रूदान के कांकेते क कि तुलाल ये जिसके होगे कि कि तुलाला में अपके बॉडीकित कि तुलाल में ऐसे फुलट्स पो आपके दई में जई गया तो उससे चाहा केंड़ा होगा? जब ऐसे फुलाला हे जब आर्विसीज कोछन वहोगी गेज़ कमिता हुआ है कि मैं आपकर बाहर से वाटर क्या है। कि इस सेल्स के अंदर मूब करेंगी और इसकी विए सेल्स फूल जाएंगी और इसकी विएसे एडिना ड़नगते जाएगा तीसरे है। है? हाइपo-tonic इसमें क्या है? कि जो आपका, जो जो सॉल्ютीशन काम है । है। इसका कन्सिंट्रेशन कम है, आपकी RBC कार्शन ज्यादा है converted water to more than more. तो आपके solution से RBCs की तरफ मुग करेगा वाटर, तो आपके solution से RBCs की तरफ मुग करेगा है, इसलिए से RBCs आपकी फूल जाएगी, ठीक है, और एडिमाटर लग भीजाएगा, तो ये था उनका classified, अब हम देखेंगे के crystalloids में हमारे कौन-कौन से यहने क्या fruits आते हैं, और collo Thank you.